बिहार STET Results 2021 उत्साह, नौवीं कक्षा में नामांकन की रफ्तार बढ़ी, यानी अब धीरे धीरे जो है वह कक्षा तो नहीं लग रही कोरोना की वजह से, लेकिन उसमें नामांकन प्रक्रिया तेज होती जा रही। कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन इसके बावजूद बच्चों को पढ़ाने की ललक अभिभावकों में दिख रही है। तभी तो हर दिन स्कूलों में दाखिला के लिए अभिभावक पहुँच रहे हैं। पटना जिले की बात करें तो नौवीं के लिए पाँच दिनों में नामांकन उनतीस हजार से बढ़कर पैंतीस हजार छः सौ बावन हो गया और हर दिन सैकड़ों बच्चों का नामांकन किया जा रहा है। ज्ञात हो कि कोरोना संक्रमण के कारण स्कूल में कक्षाएँ बंद कर दी गई हैं, लेकिन शिक्षकों को बुलाया जा रहा है। ऐसे में सभी शिक्षकों को नामांकन लेने का निर्देश भी दिया गया है। जो अभिभावक नामांकन के लिए स्कूल आ रहे हैं, उनके बच्चों का नामांकन लेना है और नामांकन के लिए स्कूल में शिक्षकों की उपस्थिति अनिवार्य है। शहरी के साथ ग्रामीण क्षेत्र में भी बढ़ रहा है नामांकन, यानी नवी में नामांकन के लिए ग्रामीण इलाके के स्कूल में भी अभिभावक जा रहे हैं। तो जब नामांकन तेजी से बढ़ रहे हैं तो इसका मत स्पष्ट है कि तैंतीस हजार नौ सौ सोलह वाला जो बहाली है उसमें भी अब आने वाले हैं वो वैकेंसी भी, उसके लिए भी अब तैयार हो जाइए, चाहे दो साल तीन साल जितना भी लगे, लेकिन वो आना अब श्योर है। और अब पास अभ्यर्थियों के लिए भी एक सुनहरा मौका है, क्योंकि जैसे नामांकन बढ़ रहा है तो 106 कैंडिडेट का जब रिजल्ट आ जाएँगे तो श्योर यह बहाली प्रक्रिया तेजी से बढ़ेगी और सबों का नियोजन पत्र अवश्य दे दिए जाएँगे। तो नौवीं कक्षा में नामांकन रफ्तार रफ्तार बढ़ने से 106 अभ्यर्थियों का रिजल्ट आ जाने दीजिए और उसके बाद देखिए आपका नियोजन प्रक्रिया काफ़ी तेजी से बढ़ेगी। यानी सरकार सजग है और आप लोगों को नियुक्ति के लिए भी लगातार प्रयासरत है, लेकिन स्वच्छ बहाली के लिए वो अपने आवेदन में विभिन्न प्रकार की जांच की कार्रवाई भी जारी रखेगी। यानी गलत सर्टिफिकेट वाले न आ जाए, इसके लिए भी वो अपने आप को दुरुस्त कर रही है। और ध्यान दीजिएगा कि स्टूडेंट्स 106 स्टूडेंट्स रिजल्ट के बाद joining बहुत जल्द हो जाएगी, इसलिए अब निश्चिंत रहे। और जो फेल अभ्यर्थी वो भी आगे की परीक्षा की तैयारी में लग जाए, क्योंकि आज न कल तो तैंतीस हजार नौ सौ सोलह बहाली आएँगे ही। और आप अभी से ही मजबूत बना ले, अपने आप को उस लायक बना ले कि आप पैंतालीस परसेंट और पचास परसेंट का जो क्राइटेरिया है उसको अवश्य पार कर जाए। तो मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ, चाहे फेल अभ्यर्थी हो या पास, दोनों अपने लक्ष्य की ओर लगे, एकजुट हो जाए, एक दूसरे पर बयानबाजी और विभिन्न तरह के आरोप लगाने से अच्छा है कि अपने काम पर ध्यान दिया जाए।